भारत माता की, भारत माता की, तो मैं शुरू करो भारत मुझांवा, भारत मॉझी, भारत मॉझी, भारत मॉझी, भारत मॉझी वारत मॉझी, His Excellency, Minister of Economy and Labor of Australia, इंडियन डाइस्पोरा के मेरे सभी साथ्वियों भारत के सभी दोस्त सुभचिन तक आप सब को नमस्कार गुटिन टाग साथ्यों ऑस्ट्रियलिया का ऑस्ट्रिया का ये मेरा पहला दोरा है जो उत्सा जो उमंग मैं यहां देख रहा हूं वह वाकई अध्धूत है 41 वर्सों के बाद भारत के किसी प्रधानमंत्री का यहां आना हुआ है आप मैंसे बहुत लोग ऐसे होंगे जिनके जन्म के पहले कोई प्रधानमंत्री यहां आये थे आपको क्या लगता है इंतजार कुछ ज्यादा ही लंबा हो गया ना चलिए अब यह इंतजार खत्म हो गया है अब तो आप खुश है ना मुझे बताने के लिए कह रहा है कि रियल में खुश है सच्चा और साथियों यह इंतजार खत्म भी एक एतिहासिक आउसर पर हुआ है आप मैंसे बहुत लोगों को शैद पता नहीं होगा भारत और अस्ट्रिया अपनी दोस्ती के पचत्तर वर्ष सेलिब्रेट कर रहा है मैं चांसरर काल नेमर को इस शांदार स्वागत के लिए बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ मैं एकोनामी एंड लेबर मंत्री मार्टिन कोकर का भी आभार व्यक्त करता हूँ आपका यहां आना यह दिखाता है कि आस्ट्रिया के लिए यहां बसे भारतिय कितने खास है कितने विशेश है फ्रेंट्स बहुगोलिक दरश्टी से तो भारत और अस्ट्रिया दो अलग अलग शोर पड़ है लेकिन हम दोनों के बीच अनेक समानताएं हैं डेमोक्रसी हम दोनों देशों को कनेक करती है लिबर्टी एक्वालिटी प्लॉररिजम और रूल अफ लो का रिस्पेक्ट यह हमारी शैर्ड वैल्यूस है हम दोनों समाज मल्टी कल्चरल और मल्टी लिंग्विल है दोनों देश हमारे समाज में हम दोनों देशों की आदत है डावर्सीटी को सेलिब्रेट कर रहा है और हमारी इन वैल्यूस को रिफ्रेक करने वाला एक बड़ा माध्यम चुनाव है आस्ट्रिया में कुछ महिनों के बाद चुनाव होने वाला है जबकि भारत में हमने अभी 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 हमने लोक तंत्र का परव आन बान शान के साथ मनाया है भारत में दुनिया का सबसे बड़ा चुनाव संपन हुआ है साथियों आज दुनिया के लोग भारत के इलेक्शन के बारे में सुनकर हैरान रह जाते हैं जो चुनाव कुछ सब्ता पहले ही खत्व हुआ है उसमें 650 मिलियन से ज्यादा लोगों ने वोट डाले हैं मतलब वा शायद 65 ऑस्ट्रिया और सोचिए इतना बड़ा चुनाव होता है लेकिन कुछी घंटों में चुनाव के नतीजे क्लियर हो जाते हैं ये भारत की एलेक्टोरल मशिनरी और हमारे डेमोक्रसी की ताकत है साथ यो भारत के इन चुनाव में सेंक्रो पुलिटिकल पार्टिज के आठ हजार से ज़्यादा उमिद्वारों ने हिस्सा लिया इस लेवल का कॉंटेस्ट इतना डायवर्स कॉंटेस्ट तब जाकर के देश में जनता ने अपना मेंडेट दिया है और देश ने मेंडेट क्या दिया साट साल के बाद एक सरकार को लगातार तीसरी बार सेवा करने का आउसर भारत में मिला है हमने तो दुनिया में पोस्ट कोविड एरा में चारों तरफ पोलिटिकल इंस्टैबिलिटी देखी है जादातर देशों में सरकारों के लिए सरवाईव करना आसान नहीं रहा दोबारा चुनकर आना तो एक प्रकार से बहुत बड़ा चैलेंज रहा है ऐसी स्थिती में भारत की जनता ने मुझ पर, मेरी पार्टी पर, एंडिये पर भरोसा किया ये मेंडेट इस बात का भी प्रमान है कि भारत स्टेबिलिटी चाहता है भारत कंटिन्यूटी चाहता है ये कंटिन्यूटी बीते दस साल की पालिसी और प्रोग्रेम्स की है ये कंटिन्यूटी गुड गवर्नेंस की है ये कंटिन्यूटी बड़े संकल्पों के लिए समर्पित हो करके काम करने की है फ्रेंड्स मेरा हमेशा ये मत रहा है कि दो देशों के बीच के रिष्टे सिर्फ सरकारों से नहीं बनते रिष्टों को मजबूती देने में जन भागीदारी बहुत जरूरी है इसलिए मैं आप सभी के रोल को इन रिष्टों के लिए बहुत एहम मानता हूँ आपने दसकों पहले मोसार्ट और स्तुरुदल्स की धर्ती को अपना बना लिया लेकिन मात्र भुमी का संगीत और स्वाद आज भी आपके दिल में बसा है आपने वियना की सडकों में ग्राट्स, लिंस, इस्ब्रुक, साज्बुक और दूसरे शहरों में भारत के रंग भर दिये हैं आप दिवाली हो या क्रिस्मस एक जैसे उत्साह से मनाते हैं आप तोरते और लड़ू दोनों बड़े चाव से बनाते भी हैं और खाते भी हैं और खिलाते भी हैं आप अस्ट्रिया की फुट्बॉल टीम और भारत की क्रिकेट टीम को एक ही जुनून से चियर करते हैं आप यहां की काफी को एंजोई करते हैं साथ ही भारत के अपने शहर वाली चाई की दुकान को भी याद करते हैं आप यहां की जुनून से चाई करते हैं आस्ट्रिया का इतिहास और कल्चर भी काफी पुराना है शांदार रहा है एक दूसरे के साथ हमारे संपर्ग भी अईतिहासिक रहे हैं और इसका फाइदा दोनों देशों को हुआ है यह फाइदा कल्चर में भी हुआ है और कॉमर्स में भी हुआ है करीब दो सो साल पहले ही वियना की उनिवर्सिटी में संस्कृत की पढ़ाई शुरू हो गई थी अठारा सो असी में 1880 में इंडोलोजी के लिए एक इंडिपनेंट चैर की स्थापना से इसे और उंचाई मिले आज मुझे यहां कुछ जाने माने इंडोलोजी से मिलने का आउसर भी मिला उनकी बातों से साथ जलक रहा था कि भारत को लेकर उनकी रूची बहुत ज़्यादा है भारत के अनेक महान लोगों ने भी आउस्ट्री साइया से बहुत प्यार पाया है वियना ने रविन्डरना टगवर और नेता जी सुभाज जैसे हमारे अन्याएक महान व्यक्तित्वों की मैजबानी की है और गांदी जी की शिश्या मेरा बेन का अंतीम समय वियना में ही बिता है साथियों हमारा सिर्फ कल्चर और कॉमर्स का रिष्टा ही नहीं है बलकि साइंस भी हमें जोडती है बहुत साल पहले वियना उनिवर्सिटी में हमारे नॉबल पुरसकार विजेता सर सीवी लमन का लेक्चर हुआ था आज मुझे नॉबल पुरसकार विजेता एंतोन जैलिंगा से मुलाकात करने का आउसर मिला इन दोनों महान विजेनिकों को कॉंटम ने कनेक्ट किया है कॉंटम कॉंपुटिंग पर एंतोन जैलिंगा उनका काम दुनिया को प्रेरीत और प्रोटसाहित करता है फ्रेंड्स आज भारत के बारे में पूरी दुनिया में बहुत जर्चा हो रही है हो रही है कि नहीं हो रही है हर कोई भारत के बारे में जानना समझना चाहता है आपका भी यही अनुभव है ना लोग बहुत कुछते हैं ना आपको ऐसे मैं भारत आज क्या सोच रहा है भारत क्या कर रहा है इसको लेकर एक बेटर इनफॉर्म वर्ल बनाना जरूरी है भारत वन सिक्स हुमेनिटी को रिपेजिन करता है और ग्लोबल ग्रोथ में भी करीब करीब इतना ही कंट्रिबूट कर रहा है हजारव वर्सों से हम दुनिया के साथ नौलेज और एक्स्परटाइज सेर करते रहे हैं हमने युद्ध नहीं दिये हम सीना तान करके दुनिया को कह सकते हैं हिंदुस्तान ने युद्ध नहीं बुद्ध दिये हैं जब मैं बुद्ध की बात करता हूं तो इसका मतलब है कि भारत ने हमेशा पीस और प्रस्परिटी ही दी है इसलिए 21 सदी की दुनिया में भी भारत अपनी इस भुमी का को ससक्त करने वाला है आज जब दुनिया भारत को दिश्व बंधू के रुप में देखती है तो यह हमारे लिए गर्व की बात है आपको भी डगर डगर पे गर्व मैसुस होता है कि नहीं होता है फ्रेंड्स जब आप भारत में हो रहे तेज बदलावों के बारे में पढ़ते हैं सुनते हैं तो क्या होता है क्या होता है क्या होता है मुझे पक्का विश्वासे साथियों आपका सीना भी छपनीच का हो जाता है भारत आज फिप्थ लार्जेस एकोनोमी है 2014 में जब मैं आया इस सेवा के कारे में तब हम दस नमबर पर थे दस नमबर ही नहीं कह रहा हूँ आज हम पांच नमबर पर पहुँच गए हैं यह सब सुनते हैं तो आपको क्या लगता है गर्व होता है यह नहीं होता है दोस्तों आज भारत एट परसेंट के रेट से ग्रो कर रहा है इस स्पीड के साथ क्या हो गया मैं बताओं बताओं आज हम पांच नमबर पर हैं हम टॉप तीन में पहुँचेंगें और सात्यों मैंने देश वाच्चियों को कहा था कि मेरे तीसरे टम में मैं देश को दुनिया की टॉप थ्री एकनमि में लेके जाऊंगा और ये बात मैं आपको बता दूँ कि हम सिर्फ टॉप पर पहुँचने के लिए ही महनत नहीं कर रहे हैं हमारा मिशन 2047 है 1947 में देश आजाद हुआ 2047 में देश शताब्दी मनाएगा लेकिन वो शताब्दी विक्सित भारत की शताब्दी होगी भारत हर प्रकार से विक्सित होगा हम आने वाले एक हजार वर्सों के भारत की मजबूत नीव आज डाल रहे हैं फ्रेंट भारत आज एजुकेशन स्कील रीसर्च और इनोवेशन में अभूत पुर्व स्केल पर काम कर रहा है दत सालों में यहां करणा याद रखना जड़ा दत सालों में हर दिन एवरी डे दो नए कॉलेज भारत में खुले हैं आगे बताओं हर हपते एक नई युनिवर्सिटी खुली है पिछले साल हर दिन दो सो पचास से जादा पेटेंस ग्रांड किये गए हैं भारत आज दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा स्टार्ट अप इको सिस्टम है आज दुनिया का हर दस्वा उनिकॉम भारत में है बाकी पूरी दुनिया में जितना रियल टाइम डिजिटल ट्रांजेक्शन आज होता है उतना अकेला भारत में होता है हमारे पेमेंट्स डिजिटल है हमारे प्रोसेस भी डिजिटल है भारत लेस पेपर लेस कैस लेकिन सीमलेस एकोनोमी के तरफ बढ़ रहा है प्रेंट्स आज भारत ब्रेश्ट ब्राइटेस्ट बिगेस्ट और हाइएस माइस्टरॉन के लिए काम कर रहा है हम आज भारत को इंडस्ट्री 4.0 और ग्रीन फूचर के लिए तयार कर रहे है ग्रीन हाइड्रोजन मिशन का लक्ष 2070 तक नेट जीरो गोल्ड हासिल करना का है हम ग्रीन मोबिलिटी पर बल दे रहे हैं और भारत की जो ये अन्प्रेसिडेंटेड ग्रोर्फ स्टोरी है उसका फाइदा आस्ट्रिया को भी हो रहा है आज भारत के अलग-अलग सेक्टर्स पे 150 से अधीक आस्ट्रियन कंपनियां काम कर रही है ये भारत के इंफ्रास्ट्रेक्टर से जुड़ी इसे अनेक प्रोजेक्ट्स तनल जैसे अनेकों इंफ्रा प्रोजेक्ट्स में आस्ट्रिया की कंपनियां भारत में काम कर रही है और मुझे उम्मीद है कि आने वाले समय में यहां की कंपनियां यहां के इंवेस्टर जादा से जादा भारत में अपना विस्तार करेंगे फ्रेंट्स आस्ट्रिया में रह रहे भारतियों की संख्या बहुत बड़ी नहीं है लेकिन आस्ट्रिया के समाज में आपका योगदान प्रसौंस नहीं है खास तोर पर यहां के हेल्ट केर सेक्टर में आपके रोड़ की बहुत प्रसौंसा होती है हम भारतियों की पहचान ही केर और कंपेशन के लिए होती है मुझे खुशी है कि ये समस्कार आप अपने प्रसौंस में यहां भी साथ लेकर चलते हैं आप सभी इसी तरह आस्ट्रिया के विकांत में सहभागी बने रहिए मैं एक बार फिर आप सबका इतनी बड़ी तादाद में हाने के लिए आभार जताता हूं आप सबके इस उत्साँ और उर्जा के लिए मैं मेरी तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद साथियों आस्ट्रिया का ये पहला दोरा बहुत ही सार्फक रहा है एक बार फिर यहां की सरकार और यहां की जनता का भी मैं आभार व्यक्त करता हूं आप सबको मेरी बहुत बहुत शुप कामना है मुझे भी स्वाथ है इस बार 15 अगस पुराने सारे रेकॉड तोड़ने वाली होनी चाहिए होगा न पक्का होगा मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की वंदे बाद बाद धन्यवाद यहां पहुंचें प्रधार मंत्री मोदी ने किस तरीके से भारत विकास की और आगे बढ़ रहा है उसका जिक्र किया भारत में कैसे विकास की युजनाय आगे बढ़ रही है इंडिया में कैसे डिजिटलाइजेशन हो रहा है उसका जिक्र किया स्कूल कॉलेज कैसे बढ़ रहा है शिक्षा का धाचा कैसे मजबूत हो रहा है इंदोस्तान में इन सारी बातों का जिक्र प्रधार मंत्री नरेंद्र मोदी ने अपनी स्पीच में किया साथ ही आस्ट्रिया और भारत के मजबूत होते संबंधों का जिक्र भी प्रधार मंत्री नरेंद्र मोदी ने किया है यह विशेश मौक लागबिर पुतिन की तरफ से और अस्ट्रिया जब पहुंचे थिये मोदी तो यहां रेट कार्टेट बिचाकर उनका स्वागत दिया गया था और अस्ट्रिया के विदेश मंत्री रेसीव करने पहुंचे थे तुभानमंची नरेंद्र मोदी को इसके बाद दोनों देशों क बीच भी मुलाकात हुई कई एहम समझहतों पर अपने दोरे के आखर में भारतिय समुदाय के लोगों के साथ इंट्रेक्शन पुदानमंची नरेंद्र मोदी का जैसा उनके हर विदेश दोरे पर हिता है यह एक यूएसपी है नरेंद्र मोदी की कि वो अपने हर दोरे में जब भी दिलेश जाते हैं तो भारत वंशियों के साथ वो जरूर एक इंटराक्शन प्रोग्राम रखते हैं जब ऑस्ट्रिया भी पहुंचे थे प्रधार मंत्री मोदी तब भी अलग तो भारतिय समधाय के लोग हैं उन्होंने भारत की संस्कृती और कला को दिखाते उसका जिक्र एक रूड मैप पेश किया दोहजार सेंटालीस तक भारत कैसे एक विक्सित राश्टर के रूप में दुनिया में अपनी पहचान बनाएगा उसका भी जिक्र किया और साथ ही भारत और ऑस्ट्रिया के मजबूत होते संबंधों का भी जिक्र प्रधान मंत्री दरेंदर मोदी ने अपनी स्पीच में किया हुआ कि इस ट्रम है यह नरेदर मोदी का और अपनी स्पीच के दौरान इवियम का दिक्र भी कि वी इंब कर दोराटं उन्होंने किया कि क्योंकि हिंदूस्तान में हमने देखा है कि कई जगे लोग स्वा खटा जब फायली जब जब कोई कर दिल्ट आते हैं फिरोग सावाल का आए त मी EVM को लेकर विपक्ष की और से सवाल खड़ा किया गया था Elections में EVM का इस्तमाल होता उसका भी जिक्र PM में किया कि आज टेक्नॉलजी इती बढ़ चुकी है कि EVM तीन घंटों में नतीजे दे देती है तो क्यूं उसका इस्तमाल ना किया जाए भारत में कैसे शिक्षा का धांचा मजबूत हो रहा है Higher Education किस तरी किसे भारत में एक मजबूत infrastructure उसका डेवलप हो रहा उसका भी जिक्र किया कि हम नई universities, नई colleges लगतार खोल रहे हैं